हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, welcome back once again on my channel. मैं हूं किरण। फ्रेंड्स, आज मैं फिर से एक अलग और यूनिक डीआईवाई लेकर के आई हूं आपके बालों के लिए। अगर आपके बालों में बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है, ख़ास तौर पे बालों का टूटना झड़ना, बाल आपके बिल्कुल भी बढ़ती नहीं है, ग्रोथ नहीं होती है, तो उसके लिए आज का ये डीआईवाई आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। आपके बाल रातों रात बहुत ही ज़्यादा बड़े होंगे और आपके बालों की खूबसूरती भी बहुत ही अच्छी होगी। दोस्तों, टूटना झड़ना बिल्कुल बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, आज के इस वाले डीआईवाई को बनाने के लिए सबसे पहला सामग्री आपको चाहिए होगा मेथी दाना, यानी कि फेनुग्रीक सीड्स। दोस्तों, मेथी दाना जो है गुणों का भंडार होता है, कहा जाता है इसके अंदर इतनी सारी मेडिकल प्रॉपर्टीज़ होती है कि आप इसको गिनती नहीं कर सकते। हमारे हर तरीके का प्रॉब्लम जो है मेथी दाना से सॉल्व किया जा सकता है। अगर आप बालों को मेथी दाना से कंटिन्यू, मतलब बालों के लिए अपना मेथी दाना यूज़ करते हो तो आपके बाल रातों रात इतने बड़े होंगे, बालों का टूटना झड़ना बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। उसके अलावा भी कहा जाता है दोस्तों, मेथी दाना से हम अपने डायबिटीज़ को कंट्रोल कर सकते हैं और इसके साथ साथ ही जोड़ों के दर्द वगैरह में भी बहुत ही ज़्यादा काम आता है मेथी दाना। हमारे वेट लॉस में भी मेथी दाना की बहुत सारे फ़ायदे होते हैं। तो किसी न किसी प्रकार से आपको मेथी दाना का इस्तेमाल अपने लिए ज़रूर करना चाहिए। बालों के लिए अगर आप अच्छे और खूबसूरत बाल चाहते हैं तो ज़रूर ट्राई करिए दोस्तों मेथी का दाना। मेथी का दाना का आप तेल बना करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके बहुत सारे वीडियोस मैंने मेरे चैनल पे भी डाले हुए हैं कि कैसे मेथी दाना का तेल बनाया जाता है, वो भी ट्राई ज़रूर करिए। और उसके अलावा भी बहुत सारे डीआईवाईज़ हैं जो कि मैं मेथी दाना के ऊपर बनाती हूँ, वो भी बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। अगली सामग्री आपको लेनी है, ये हमारा है चावल। तो दोस्तों, चावल के पानी का कहा जाता है इस्तेमाल आपके बालों को रातों रात बहुत ही ज़्यादा बढ़ाता है। चावल का पानी बिल्कुल भी फेंके नहीं, कभी भी चावल अगर आप धोते हैं तो उसको धो धोने के बाद जो पानी बचता है उसको फेंके नहीं, उस पानी को आप चाहें तो पेड़ पौधे में भी ज़रूर डालिए। पेड़ पौधे की ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है, उसकी जड़ें मजबूत होती हैं, जिससे उसके अंदर बहुत सारे नए नए फूल वगैरह भी उगते हैं दोस्तों, कीड़े वगैरह को भी हटाता है। इसी प्रकार अगर आप अपने बालों के लिए चावल के पानी का इस्तेमाल करते हैं तो चावल के पानी से आपके बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी हो जाएगी। रातों रात आपके बाल बहुत ही ज़्यादा अच्छे बड़े हो जाएंगे, बालों का टूटना झड़ना बिल्कुल कम हो जाएगा। और इसके साथ साथ ही बालों की खूबसूरती, यानी कि बाल अगर आपके बहुत ही ज़्यादा बेजान, रूखे, दो मुँहे वगैरह हो चुके हैं तो वो वाली समस्या भी ख़त्म हो जाएगी। तो आपको इसको क्या करना है, एक बर्तन में आप एक ग्लास या डेढ़ ग्लास पानी रख लें, उसमें आपको डाल देना है पहले मेथी दाना। मेथी दाना आप डाल सकते हैं लगभग एक डेढ़ चम्मच। उसके बाद आप दोस्तों यहाँ पे डाल सकते हैं चावल का पानी। चावल का पानी यहाँ पे आप चावल डाल सकते हैं तीन से चार चम्मच, जैसे भी आपके बाल लंबे हों उसी हिसाब से तीन से चार चम्मच यहाँ पे मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप यहाँ पे चार चम्मच पाँच चम्मच आराम से डालिए। चावल आप भूलिएगा कौन सा चावल यूज़ करें। तो दोस्तों चावल के लिए मैं बताऊंगी, जो भी आप चावल खाते हैं, चाहे वो कच्चा चावल हो, बॉयल्ड राइस हो, स्टीम राइस हो या बासमती राइस हो, कोई भी चावल इस्तेमाल कर सकते हैं आप। सभी के सभी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं।
उसके बाद आपको मेथी दाना मैंने बताया एक चम्मच या फिर आधा चम्मच इसके अंदर डाल दें और इन दोनों को डालने के बाद अच्छे से इसको दोस्तों आपको भिगोना है। भिगोने के लिए आपका जो समय है दो घंटा मिनिमम होना चाहिए। मैक्सिमम आप इसको ओवरनाइट रख सकते हैं, जैसे रात में डाल दे सुबह तक इसको छोड़ के और अगले दिन इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे लगभग इसको जो है दो घंटे ज़रूर छोड़ूंगी ताकि मैं मेरे बालों के लिए इसको इस्तेमाल कर सकूँ। आप चाहें तो ओवरनाइट छोड़ें, अगर आपके पास बहुत ही ज़्यादा टाइम है तो रात भर छोड़ करके और उसके बाद इसको आप अगले दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ दो घंटे छोड़े हैं। दो घंटे छोड़ने के बाद इसका जो जो है चावल फूल भी चुका है बहुत ही ज़्यादा और उसके बाद मेथी दाना ने भी अपना असर इस पानी के अंदर डाल दिया है और ये जो पानी बना एकदम मैजिकल पानी हो चुका है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, इस पानी को अच्छे से छान लेना है और ये जो पानी है ना आपका एकदम ज़बरदस्त और बहुत ही ज़बरदस्त मैजिकल पानी है फ्रेंड्स, बिल्कुल भी मजाक नहीं है। इस पानी को नॉर्मली अगर आप चावल बनाते हैं, चावल का पानी, चावल बनाने के टाइम पे चावल तो ज़रूर धोते होंगे, तो धोने के साथ जो चावल का जो पानी आता है ना, उस पानी को आप फेंके नहीं, उस पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे दोस्तों इस पानी में जो ऐड करना है, मैं आपको बता रही हूँ, Nature sure का ये मेरा Jonk Shampoo है। Jonk Shampoo दोस्तों सच में बहुत ही अच्छा होता है, हमारे बालों को नेचुरली कंडीशनिंग करता है, हमारे बालों को जो है टूटना झड़ना रोकता है, बालों की ग्रोथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है और बालों की जैसे जो जुएँ वगैरह की प्रॉब्लम है ना, उसमें भी हेल्प करता है, ये उसको हटाता है। तो यहाँ पे मैं Jonk Shampoo इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहें तो आपके पास जो भी नेचुरल हर्बल शैम्पू हो वो यूज़ कर सकते हैं। नो Jonk Shampoo सच में बहुत ही अच्छा होता है, आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में हमेशा डाल देती हूँ, जब भी यूज़ करती हूँ आप ट्राई ज़रूर करिएगा। आपको किसी भी सोशल जैसे साइट होता है, जैसे अमेजन, फ्लिपकार्ट, सब जगह मिल जाएगा, सर्च करके देख सकते हैं। अब इसको यूज़ कैसे करना है दोस्तों, आप अपने बालों को अच्छे से भिंगा लें। नॉर्मली जो पानी होता है उसे भिंगाने के बाद आपको ये शैम्पू जो मैंने बनाया अभी, इसी से आपको अपने बालों को धोना है। धोने के लिए आपको मैं यहाँ पे बताती हूँ, नॉर्मली जो धोते हैं, धोने के बाद बहुत ही जल्दी लोग पानी से उसको धो लेते हैं, तो ऐसा ना करें। पाँच से दस मिनट तक आप इस शैम्पू को अपने बालों पे लगा रहने दें। पाँच से दस मिनट तक जब ये शैम्पू लगा रहेगा उसके बाद ही आपको इस इसको नॉर्मल पानी से वॉश करना है, ताकि जितने भी पानी मैंने बनाया ये पानी काफ़ी अच्छे से आपके बालों को असर करे। इसके लिए धोने के बाद पाँच से दस मिनट तक रहने दें और उसके बाद आप नॉर्मल पानी से अपने बाल को इस तरीके से वॉश कर सकते हैं फ्रेंड्स। पहली बार के इस्तेमाल से आपको बेहद फ़र्क नज़र आएगा, आपके बाल सच में सुंदर, खूबसूरत, मुलायम दिखेंगे दोस्तों। बालों का जो दोमुहापन है वो ख़त्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं मेरी बहुत सारे बेबी हेयर्स, नए नए बाल उग के आए हैं। ये कमाल है मेथी दाना और चावल के पानी का। आप भी ट्राई ज़रूर करिएगा, बहुत ही अच्छे आपके बाल हो जाएंगे, नए बाल उगाएगा, बालों का टूटना झड़ना रोकेगा, बाल आपके बेहद लंबे हो जाएंगे बिल्कुल रातों रात, बिल्कुल मेरे बालों की तरह। तो कैसा लगा आपको आज का ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए और भी ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।